एक फैंटास्टिक सी suspense and thriller story मैं आप सभी को सुनाने जा रहा हूँ। पूनम की रात, अनजान शहर और सुनसान सड़क। सड़क के किनारे एक हवेली का गेट जो घाटिया और पत्तों में खो गया है। वो गेट खोलकर अंदर आता है। सामने एक बड़ी सी हवेली, तीन सौ साल पुरानी, वीरान, सुनसान। इंसान तो क्या, कोई जानवर भी वहाँ जाने से कांप उठे, जिसे देखकर भय की अनुभूति हो जाए। हवेली के सामने दोनों तरफ उजड़ा हुआ बगीचा, बीच रास्ते में हवेली के ओर जाता हुआ हवा। डर तो उसे भी लग रहा था, फिर भी वो आगे बढ़ता है। उसके आहट से हवेली का दरवाज़ा अपने आप खुलता है, बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से, जैसे पूरी हवेली को उसके ही आने का इंतज़ार था। दबे पाँव चारों ओर देखकर सावधानी से कदम आगे बढ़ाता है। बड़ा सा हॉल, बीच में सीढ़ियाँ जो ऊपर के कमरों तक ले जाती हैं। आगे बढ़ते हुए वो एक कमरे तक पहुँच गया। दरवाज़ा खुला था। एक विजयी मुस्कान उसे चेहरे पर खिल उठी। खिड़कियों से चाँद की रोशनी हवा के झोंकों के साथ झूम रहे पर्दों से अंदर झांक रही थी। सामने कोई चद्दर ओढ़कर सो रहा था। एक नहीं, दो लोग थे शायद। चेहरे पर छाया पसीना पोंछकर धीरे से आगे बढ़ा। सामने एक बूढ़ा आदमी गहरी नींद सो रहा था। एक बार उसने चारों ओर देखा, कंबल के अंदर छुपा कर लाई कुल्हाड़ी को बाहर निकाला और एक होटल में Raj film director, producer, direct देता असिस्टेंट बैठे हुए बातचीत कर रहे थे। सब लोग तालियां बजाकर राज को प्रोत्साहित कर रहे हैं। Producer, fantastic, excellent, brilliant Raj, you are mind blowing. Directories, आपको क्या लगता है? डायरेक्टर, सच में फैंटास्टिक राज, यार आपने तो कमाल ही कर दिया। क्या thriller story है यार, मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। सर, मैं इस स्टोरी में बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ। तो क्या आप? प्रोड्यूसर, ओके राज, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो क्योंकि हम फिल्म बना रहे हैं। Raj, thank you sir, thank you so much. Direct, most welcome Raj. तो आप देखिए, आप ज़रूरत के हिसाब से ये स्टोरी डेवलप कीजिए, मुझे कोई ऐतराज़ नहीं है। प्रोड्यूसर, गुड, ऐसे ही मिलजुल कर काम करते रहिए और सबको ऑल द बेस्ट। अभी मुझे निकलना होगा, जल्दी ही मिलेंगे, ओके? और हाँ, स्टोरी फाइनल होते ही मुझे बता देना। We will be start, bye bye.
प्रोड्यूसर वहाँ से चले जाते हैं। डायरेक्ट राज, ऐसे एक बात बताओ, वाकई इस स्टोरी के पीछे कोई मिस्ट्री ज़रूर होगी ना? बताओ ना, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। राज, नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं, ये मेरा बस एक सपना है, कई रातों से मुझे सोने नहीं दे रहा, सो मैंने वही लिखा है जो मैंने सपने में देखा था। डायरेक्ट, वाओ यार बहुत ही बढ़िया यार, ऐसे सपने हमें क्यों नहीं आते? क्या होगा आगे? वो राज का महज एक सपना था या कुछ और? कहानी रंजक है दोस्तों, कुछ बातें जितना सुलझाओ उतनी ही उलझी रह-, रहती है। ऊपर से तालाब का पानी शांत तो दिखता है, लेकिन हमें क्या पता अंदर गहराई में क्या चल रहा है। थ्रिलर और suspense बरकरार रहेगा, आप बस इस कहानी को सुनते रहिएगा। अलविदा। कहानी अभी जारी है। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक अनोखी रंजक कहानी लेकर आया हूँ, जिसमें इमोशन भी और ड्रामा भी, suspense भी है और लव स्टोरी है, ढेर सारा डर भी है और हंसी मजाक भी है। एक परफेक्ट कॉम्बो पैक लेकर आया हूँ, तो ज़रूर सुनिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आइए कहानी नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.